हां जी सभी लोग को नमस्कार कैसे हैं आप लोग बढ़िया तो कैसा रहा आज कैसा चल दा है सारी चीजें काफी लोग का यूट्यूब पर कमेंट आया था कि डबॉल बॉलिंजर बैंड इस्ट्रडजी में थोड़ा सा और प्रकास डाला जाए है ना मैंने सुझाए कि चलो नहीं वह जरूरी भी था जरूरी इसलिए था क्योंकि थोड़ा सा वहां पर चीजों को समझना जला जरूरी हो जाता है तो आज उस पर भी थोड़ा सी चर्चा करेंगे प्लस जो आपकी क्वेरीज हैं उनको भी थोड़ा सा देखनेंगी पोशिश करेंगे आज मैं थोड़ा सा दिन में अवलेबल था नहीं धर उगरी था बाहर जो मैंने आपनों को बोला था इसी इस वाली कंडल पर नमस्ते सार नमस्ते मैंडम नमस्ते इस वाली कंडल पर जो मैंने बोला था एक बार आरेसाई लगा देते हैं तो इस वाली कंडल पर यहां यह वाली कंडल थी इसको मार्क कर लेते हैं इस वाली कंडल को वार्टिकल तो यही मैं देख रहा था, मैंने भी इसमें छोड़ा सा ट्रेड बनाया था, गाडी में बैठेवे ट्रेड बनाया था, छोटा सा बट इसमें उप्ला मुवमेंट मिला नहीं, इसमें जो लॉस हुआ, वो नियर बाउट हुआ, साथ पॉइंट का लॉस हुआ, जब यह वाप यहां यह उपर गया नीचे है उसका साथ पॉइंट का लाउस वाद मैं लेका छोड़ो यार क्योंकि एक तो आज फ्राइड दे था तो फ्राइड में उतनी ज़्यादा कर Іंचे फोर्य आज लोगों का कहना है लेकिन मैं थोड़ा सा या भी देख रहा था कि जब यह प्लटने लगी तो फिर मैंने डे का चाथ रहा धे चार्ट पर क्लिर क्लियर रहे बता रहा था जैवश्त की आई को प्रवीज नीचे जाने को राजी नहीं ब्राइख है अला कि गया है वीज नीचे एक बार सस्थेंड करके 50 पॉइंट का नीचे यह जंप मारे विगिन जंप नहीं मारा उसने और यह ऊपर हो गया तो अभी देखे मामला के डे चार्ट पर बीस के उपर सस्थेंड हो चुका ह तो अभी मार्केट आपका जो है मान्जवार फ्लैट टू बुलिस अभी मार्केट बियरिश नहीं इंटाटे में बियरिश ट्रेड में सकता है लेकिन मार्केट अंगर बड़े आपचार्ट पे देखऊ पर फ्लैट टू बूलिश है थो एक चीजी यह भी देख लीजे थोड़ा सा वीकली चार्ट देख लेते हैं रहा हरा हम एक जब्सक्रों कार facing जगह पेंख हुआ सब्सक्राइब जीन फीर्ट वाइथ देख में ऐस कलाव थेल्क्राइब moet कि आपका क devices ना और अधेडियों इंध डेली में विफलिश आद ले Dense zone में खड़ा है, इतना सारा मोटा मोटा है ज्यादा कुछ समी टेखनीकल नहींatic इतना सारा टेखनीकल है ही नहीं जी इतना लोग बताते है टेकनीकल क्या है थिलिझा टेकनिकल ही जbane घंड न में kann दो पर दूस्री बात कि रइनकोपे रइनको चार्ट पे दे में निफ्टी जो है बाई सिगनल दे चुआ है रेन को चार्ट पे आज के दिन ये कनफर्मेशन है तो आज मैंने फिर एक छोटी सी कोईशन मनाई है देखे क्या होता उसमें बाकी कैश जो है कैश में आज आज मेरा एकाउंट जो है नियर बौट डाउन है आज की बात है अज आज की बात है ब्राक वाली बात नहीं है मैंने थीन मजित देखा थे ह болगाए सबसटे होते आपका टू का माइनस टू पॉइnt वज़ पॉइंट से टिशा हो तेली ग्राम पे आज के दिन माइनस टू पॉइंट सब्सक्र उड्सक्री ओड्र का गीन सबस्क्त बंढ़ की तो मेरा भी cóई रही धए यही वाला जो पॉइंट है आप इस पर भी देख सकते हैं जाते आते इसने थोड़ा सा ग्रीन एरिया दिया तो इतना भी चिंता करने की जुरूरत आपको नहीं है यह बार बार पाइवट पॉइंट आ जाता है पता नहीं इसको सही करना पड़े है किसी में बहुत डिस्टर्ब करता है ठीक है है वह दबलू ब्रेको रहे है व्रफ दबलू यह वाला डबलू यह व्रफ आ है अधर डबलू नहीं कुछ और ही बनता अ है धुट्टर्बलू नहीं लास्टर्थ कि स्वहिं देखो लुझे अब आते हैं डबल बॉलेंजर बैंट पर निफटी पर देखेंगे निफटी थोड़ा से डबॉलेंजर बैंट को जो लोग इंट्राडेमें ट्रेड करते हैं इंट्रा डे में जो लूब ट्रेड करते हैं, इसको लेके चलेंगे आज 5 मिनट से, 5 मिनट से लेके चलेंगे, थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे, कि किस तरीके से डबुल बॉलेंजर बैंड पे आप छोटे स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड कर सकते हो, छोटे स्टॉप क्योंकि इस पे कोई चीज ट्रेड करने का तरीका होता है, इस पे किसी भी चीज पे ट्रेड करने की कि पहले बात तो यहां पर आपको थोड़ा सा अपने ब्रेन को ट्रेंड करना पड़ेगा, इसकी सेटिंग पुराने वाले वीडियो में दी हुई है, जा कर देख लीजे तो सबसे पहले डबूल पोलेंजर बैंड में जो दो ये बैंड लगाये हुए इनको आप कहां कहां यूज करते हो आपको इसको इंट्रा में आप यूज कर सकते हो इंट्रा में आप स्विंग्स में यूज कर सकते हो इंट्रा और स्विंग्स में कहां कहां इंट्रा और स्व अगर इसको डेवलप कर लिया होगे तो आप अपने इंवेस्टमेंट में भी इसको यूज कर सकते हो तो आज हम लोग इसको कम से कम पाच मिनट 15 कि 30 वन आ और उनडे अनट इन पास टाइम फ्रेम पे देखने की कृशिस करेंगेда पास टाइम फ्रेम पे देखने की कृशिशन करेंगे आपका यसा पर लेकंड से वन या वन वीक रख लो वहां पर यह कोशिश करेंगे कि इंट्री कहां है इंट्री कहां है एसल कहां है टार्गेट एज पर इमोशन एज पर इमोशन एज पर इमोशन और टेक्निकल टार्गेट दो तरीके से बुक होगा पहला ये और दूसरा ये तो इस बात को समझने की कोशिश कीजिएगा चला जी पिछले कुछ दिनों का मार्केट उठा के देख लीजिए सबसे पहले मोटा मोटा समझिए कि आपको इसमें ट्रेड कहां लेना है हाला कि मैंने पहले भी बता रखा है ट्रेड कहां लेना है और स्टॉप लॉस कहां रखना है सबसे बड़ी बाद कि trade कहा लेना है और stop loss कहा रखना है trade हमेशा आप किसी भी टाइम फ्रेम पे हों पांच मिनट से मिनट से लेके पांच मिनट से लेके एक घंटे के टाइम फ्रेम तक कहीं पर भी इहां पर इसको मतलब देख से आगावा ये वाले जो ब्लू लाइन , अगर आप उपर का uan तो कोशिश किए कि यहां पर कन्फर्मेशन हो रही है लेकिन to avoid wrong entry एकदम आप conservative उसमें mode में चलना है कि मतलब मैं गलत entry में लूंगा ही अगर आप एकदम देखिए market में जो SL है वो हिट होने के लिए ही आज भी SL हिट हुआ है साथ पॉइंट का SL हुआ है साथ पॉइंट का SL अगर आप discipline के साथ साथ पॉइंट का SL ले रहे तो I don't think बहुत बड़ा SL है साथ पॉइंट का कि लोग एक दिन में एक या दो लॉट से बीस या पचीस या रूपय लॉस कर रहे हैं जब तक सिस्टम को चलने का मौका नहीं दीजिएगा जब तक system को उसके discipline से चलने का मौका नहीं दीजेगा जब तक आप अपने discipline पर नहीं आईएगा तब तक आपके लिए कुछ नहीं काम करने वाला है मैं जा ब्रम्हा भी आपके लिए काम नहीं करने वाले है इस बात को आप note कर लो है ना जी पहली बात दूसरी बात कि मैंने आपको क्या बोला कि आप यहां पर ट्रेड लोगे इस टॉप लॉस कहां डालेंगे यहां इसमें हमेशा इस टॉप लॉस आपका दो जगह बनेगा यह जो बीच वाली लाइन है यह 20 की मुविंग एवरेज है और नीचे वाली लाइन यह पतले वाले छोटे वाले ब आप जो ट्रेड लोगे अपर साइड के जो ट्रेड लोगे हमेशा इसके उपर लेने की सोचों क्यों कि आपको तो क्यों सेटिंग से मतलग है आपको माल लीजे यह सपोस्ट जैड जैसे मैं बोलता हूं बोलेंजर बैंट की उपर वाली लाइन 20 वाइटू है बीच वाली मैं आपको दिखा दूंगा उसमें कोई बड़ी बात नहीं है इसकी जो सेटिंग की गई है ना इन दोनों बोलेंजर बैंड के बीच की जो सेटिंग में जो अंतर रखा गया है आप जाके देख लो शायद आपको वीडियो मिल जाए ना मिले यूट्यूब पे वह में नहीं आनता तुकि एक मेरे पास एक सज्जन ने बुक भेजी थी बुक का पीडिया भेजा था वह नियर बाउट थी ढाई 300 पन्ने की बुक थी उस बुक को पूरा पढ़ा गया उस उसके हिसाब से इसे strategy को deploy कैसे करेंगे मेरा मतलब उससे होता है इसके किसी ने बता रगा मेरे सिस्टम पे कोई भी हो मैं नहीं काता सभी लोग अध्य strategy बताते लेकिन उसको यूज़ उसकी usability क्या है और उसको यूज़ कैसे करेंगे कब करेंगे कहा करेंगे और उसकी setting में कितना आप कितना करेंगे हर सारी चीज़े होती है हर इंडिकेटर की इस ने हैं कि में ग्रम स्वाइ में sin अंब एक ही मैं नूर्दरस दूसरी होती है इसको बोलते है मतलब sogenan no indicator इस्ट अधि दूसरा नेचेटर रोटा अपका इंडीकेटर बेश्ट लिए विए लाइ सबस्वत पड़ेखा कि इंडीकेटर बेश स्टेटीजि इस प्राइए स clap he क्यों बहतर है कि नो डॉट मैंने कहता है कि प्राइस एक्षन काम करता है अब देखे अब यही ब्रेकाउट ट्रेड है फिर मैं आपको कल बता रहा था ध्यान से सुनिएगा मैं कई यहाँ पर ब्रेकाउट यहीन करते हैं अ यहां पर क्योंकि वह लास्ट को हमेशा इस्तो प्लास मान के चलते वाइस-वर्सा कर देंगे तो डाउन साइड की बनेगी हमेशा लास्ट स्विंग को इस टॉप लॉस बना के चलते हैं आप देखें प्राइस सेक्षन यहां फिल हो गया ना बट जो आपका एवरेज देखें जो आपका अभी इंडिकेटर एवरेज बेस्ट है आपने यहां पर ट्रेड लिया आपने यहां पर क्योंकि आप कहीं पर देखो यह चोड़ा है और कहीं पर यह पतला है वह आपको समझना पड़ेगा इन दो जगहां पर देखना पड़ेगा तो यह देखिए वह यहां पर जाके ट्रेड बनाएंगे यहां से वहां तक की दूरी कितनी है दो 21-700 यह है आपका 21-750 और यह है आपका 21-700 यह है आपका 21-700 तीस पॉइंट की दूरी है यह वाली दूरी अगर आप ले लोगे 20 पर तो आप 20 पॉइंट पहले ही इंटर हो से 20 पॉइंट लेने के लिए और 20 पॉइंट देने के लिए मार्केट में हाहा कार मचे जाती है 20 पॉइंट देना और 20 पॉइंट लेना जो बंदा 2000 क्वांटिटी के साथ 3000 क्वांटिटी के साथ 4000 क्वांटिटी के साथ निफ्टी या बैंक निफ्टी में गुसा हुआ है उसके लिए 20 पॉइंट की उसके लिए वैलू पूछी आप क्या वैलू है 20 पॉइंट की है ना जोना आप 20 पॉइंट पर आप इन सब बातों को समिझो जर्जो मैं बताना चाह रहा हूं ना प्लीज आप लोगों से हाथ जुड़कि निवीधन है कि इन सब बातों को समझेगे, जब तक आप इन सब बातों को नहीं समझेंगे सर आपकी कोई मदद नहीं करने वाला है मैं क्यों अपना सारा काम धाम करके छोड़के फिर से आपके साथ आके बैठ जा क्योंकि मैं चाहता हूं कि कोई एक लाइन मेरे मुझ से निकलिए कोई एक हलकी फुल की चीज जो आपकी दिमाग में कहीं न कहीं जाके सेट बैठे आए और आप बकायदे अपनी ट्रेडिंग जर्नी प्रॉफिट के साथ स्टार्ट कर लो आज स्टॉक्स मेरे पासे इंक दो थे मंडे को देख लेंगे स्टॉक्स क्या बंदर दिन पर बात तक बताते हैं कि आ और में इसको देखिए तो यह चीज हो गई आपको सर जो मैं बता रहा हूं उसको गृप में लेना पड़ेगा उसको समझना पड़ेगा उसको सीखना पड़ेगा और यह बड़ी ही ना स्टेंडर्ड हर चीज को आप कोई भी चीज लाते उसके साथ एक मैनुवल मिलती तो मैं उसी का मैनुवल आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं बाकी समझे ना समझे वो थोड़ा सा आपकी ऊपर है लेकिन मैं आपको कभी भी कोई गलत चीज देने की कभी भी कोशिश नही करूंगा सपने में भी कि जिससे थोड़ा सा मामला हो जाए तो समझे इसको तो दो टाइप की स्ट्रेड़ी होती है हम लोगों ने डिसकस किया अब इन दो तो इंडिकेटर बेस मैं अब आप मेरा देखो या मैं जो आपको बताता हूं वह देखो सारी की सारी इंडिकेटर बेस इंडिकेटर बेस इसे डिवम क्यों कीजिवित जो है अपको एज देता है यह ना है आपको इनन आउट देता है मैं बहुत सारे लुग बहुत सारी चीज हो जो लोग बहुत सारी चीज़िया कशम करते कुछ चीज़िस वती पर अपना महारत हासिल um ऑब अब यह इंस में इन सबको डिलेट करते हैं और पीछे चलते हैं पीछे चलते हैं अब देखिए अब यही वाला मैटर उठा के देख लिए यही केंडल है आप मैं आपको दो पॉइंट अप और दो पॉइंट डाउन के वह बताने की कोश्च देखें जो मुवमेंट बढ़िया हुई है उ उन उन जगहों पर देखिए जो आप आसानी से पकड़ सकते हों चलिए वह तो ठीक है देखें जैसे यहां यह देखिए अब यहां पर एक थोड़ा सासा इस्टाप लॉस ओर टार्गेट डालने की कोशिश करते हैं कि यहां पर इस्टाप लॉस और टार्गेट क्या पनाते हैं यहां पर यहां पर डिपलाई कर दिया लांग पोजीशन आपका स्टॉप लॉस ही है कि स्टॉप लॉस है यह रख लिए और टार्गेट अक्सर जब आप टार्गेट रखिए न अगर मार्केट यह मुव्मेंट है तो यह ऊपर की लाइन चू कर ही वापस आएगा इस स्ट्रड़ी क्योंकि ऊपर की लाइन का जो एवरेज जो रखा गया वह इस तरीके से रखा गया है कि यह उस टाइम फ्रेम पे अगर यह उपर वाली लाइन चूग गया तो यह ट्रैप कर जाएगा अगर देखे जैसे उपर लाइन देखे चूआ यह वापस आ गया दे यह पका नीचा गया देखे ऊपर की लाइन चूआ नीचे आ गया हमेशा होगा हर मिनट के चाट पे होगा हर मिनट के चार्ट पे होगा है न तो यह समझ आप देखिये कितने ने का रिस्क रिवाड रेशी वह 1 इस्टू 6 कि वन पॉइंट शिक का आपने हाँ कितनी का सजी लिए यह है शात शू भी स यह आपका सैसो चॉरान्मिय मतलब 25-टीस पॉइंट का सण और मैं आपको तब बता रही है और उघ्नकल जो मार्किट में एक-दम लेस मुवमनेंट है मार्केट में एक दम छोटा मूमेंट है मार्केट तब मैं आपको बता रहा है एक दो डाउन का देखते हैं इसमें आप पांच में बहुत अच्छे तरीके से डाउन का देखिए मार्केट ऊपर गया क्लोजर मांगने का देखिए कभी भी यह अगर बैंड चोड़ा देखिए यहां पर यह बैंड पतला है यहां पर आप देखोगे यह बैंड जो है यहां पर यह देखिए बैंड पतला है तो यह आने वाले मोमेंटम जब इस पर मोमेंटम आये गा इस बैंड पर ऊपर की या नीचे की तरफ कभी भी कही पर भी मोमेंटम आएगा तो वो मोमेंटम तेज होगा जैसे मैं आपको कैसे बताऊं जिस तरीके से CPR काम करता है CPR का नाम आपने सुना है Central Pivot Range C Central Pivot Range CPR में दो चीजे बनती है एक ऐसे बनता है चौड़ा CPR और एक ऐसे बनता है पतला CPR बनता है कि नहीं गुलिए गुलिए जरां देखिए मैं आपको दिखा भी देता हूं CPR थोड़ा सा यहां पर लगा के देखेंगे CPR को Floral CPR CENT、R beiden देखिए यह वालासे CPR बनना है और यह वालावा-सीपीयार पत्ला बनना है पिर देखिए वालासे प्यार चौड़ा बनना है ना फिर आप देखोग है पिर आप देखोगे यह भी देखें थोड़ा सा वाइड है यह उससे नेरो है यह और ज्यादा वाइड है कि CPR की इस CPR की हाला कि CPR ऊपर और नीचे बनता है किसी रेंज जो रेंज बनती है CPR के बीच वाली लाइन पाइवाट पॉइंट होती है पाइवट पॉइंट होती है अगर आप यहां पर पॉइंट लगाऊगे तो सी पीयार के बीच वाली लाइन जो होती है वह पाइवट पॉइंट होती है तो पतली वाली लाइन होती है ज्यादा कोशिश करेगा करता है तो यह से प्यपर गॉलिटी को गॉलींजर बैंड डवल बॉलिंजर बैंड फॉलो करता है कि अ कॉलिटी सेव है फ्लेसिंग अलग है वह अलग है ये समझेगा जितना मोटा बैंड उतना ही आपका पहली बात तो इस टॉप लॉस बड़ा हो जाएगा और बैंड जितना पतला रियक्षन उतना तेजी से होगा रियक्षन उतनी तेजी से देगा यह यह बात हमेशा याद रखिएगा अब देखिए दो तीन जगह जहां पर आपके इस टॉप लॉस हीट हो रहा है उसको भी समझेए अब एक मोमेंटम आपने यह देख लिया अब देखो आप यहां पर यह वाली जगह देख यह वाली कभी भी बेंड पतला हो जाए ना तो हमेशा एलर्ट रहेए बीच वाला बेंड पतला हो कहीं पर भी किसी भी टायम फ्रेम पर मलदा पाँ हमेंट से तरफ जाहरा मार्केट नीचे जाना चाहरा है या मार्केट उपर जाना चाहरा है है आप यहां पे इस टो पर लॉस हीट होगा आपका यहां पर देखिए बैंड चौड़ा होने का एक मतलब यह भी है कि मार्केट मोर ओवर साइडवेज रहने की कोशिश कर सकता है यहां पर बैंड की चौड़ाई बढ़ गई है उपर जाते याते बैंड की चौड़ाई इसके पढ़ गई इसका मतलब कि मार्केट वे ज्यादा मोमेंटम नहीं है बैंड चौड़ा होने का मतलब यह होता है कि यह जो ब्लू वाली लाईन है यह ब्लू लाईन है और इस ब्लैक लाईन की दूरी कम है यह जो ब्लू लाईन है और नीचे वाले ब्लैक लाईन की दूरी कम है यह हो गया आपका नीचे की स्थिती में जब मार्केट नीचे जा र तो ये भी चीज़े ये चीज़े बहुत छोटी चोटी और बड़ी माइनूट चीज़े एक तम पैंसिल के नोग की तरह की चीज़े हैं इसमें अब आप देखिए थोड़ा सा पीछे आईए देखिए बैंड चोड़ा है ये मार्केट को नीचे लेके आया आप वेट करो कि भी या तो तुम यहां से उपर आओ या तो तुम यहां से नीचे आओ अब ये दोनों तरफ के स्टॉप लॉस खा रहा है जाले बैट कि दोनों तरफ के स्टॉप लॉस खाने शुरू कर देगा बचिह नहीं सकते सर ऐसे मार्केट जैसे मार्केट में त्रिकिए मैं किस तरीके से काम करता हूं ऐसे मार्केट में हमेशा अगर मैं लेटर स को अगर मैंने हां कहीं लिया यहां पर माल लीजे यह आपका है कि यह कैं yang है अगर मैंने च्रेड लिया है कि य यह यह महांत जानद चलते हैं तो वह थो कि आपके उपर डिबेंड करता है कि तरह इस टॉप लॉस प्लान कर रहे हो जो मैं हमेशा कहता हूं लेकिन बचने के लिए आप क्या कर सकते हमेशा इस को पर आप नीचे का यहां पर आपने बनाया वहरी जैसे पूरा फोकस आपको इसी पर रखना है कि वहरी जैसे और आप एक काम और कर सकते हो जब तक यह बोलेंजर बैंड की अपर लाइन की ऊपर एक कंडिल क्लोज करके इसका फॉलॉप ना मिले तक आप ट्रेड मतलो अगर आप नहीं है और इसको नहीं तरीके से यह बहुत तरीके से आपको बचा ले जाएगा सर अब देखें यहां पर नीचे आके यह कंडिल ग्रीन बन गई रुक जाईए आईए थोड़ा सा और पीछे चलते कहीं पर जहां पर स्विफ्ट पर एकदम मुवमेंट मिली हो देखिए बुलिंजर बैंड पतला है यह सब चीज़ें आपको इस पर ट्रेड डालने में ध्यान में रखनी पड़ेंगी बुलिंजर बैंड पतला है यहां पर आ गई है कंडिल यहां पर आपने ट्रेड लिया आपने यहां पर इस टॉप लॉस डाला यहां पर यहां पर इस टॉप कमी है इसमें कि यह सब्ट्रेट आपको नहीं लेने होंगे यहां पर जाएगा यहां से मुड़े है एगा फिर उपर शेटब कंग्रे कि बुलेंजर बैंड की कुलीटी मार्कप करके चल्नाएं और अगर बैंड गा जाए इस चीजें लगा要 प्रॉफिट देगा से आपको यह अगर आप इसको डिसिप्लिन के साथ फॉलो करोगे तो प्रॉफिट देखिए बैंड बीच वाला बैंड एकदम नैरो चला बस आपको वेट करना है इधर साइट कहीं पर तूटे इधर साइट कहीं पर तूटे सबसे पहले आज का मार्केट देखते हैं इसको डिडिट कर देते हैं पंदर मिनट का चार्ट देखिए जो मैंने अभी आपको पांच मिनट के चार्ट में समझाया है सेम चीज फालो हो रही है देखिए आज की यहां से आठ फरवरी से आज है आज आठी नौ है कि नौ का ट्रेडिंग कहां से स्कूरा एंड नव हाय न आज से जो स्कूरा ऑर एंडेडिंग देखिए और उसके बाद ये गया तो फिर ये ऊपर ही रहा है तो बैंड की चौडाई के हिसाब से बैंड की चौडाई के हिसाब से मार्केट एप मूँवमेंट नहीं है आगे थोड़ा सा चलके देखिए और इसमें एक बात ध्यान लिखती यह normal dvpaly र व bench20 अब कर्मल बोलेंजर बैंड के 20 बाइटू और 20 बाइटू को नहीं फालो करता है देखिया यह सेटिंग में बताता हूँ है देखिए नेरो बीबी 2.5 है और वाइड बीबी 0.6 है यह 2.5 है और यह 0.6 है ठीक है तो अ इसी वजह से यहां पर इसके ऊपर कोई केंडल कोई है या इसके पास खुली है या इसके ऊपर खुली है इसके पास वी अकर खुली है तो नॉर्मल वाले बोलींजर बैंड पह वो ट्रैप है इसका मतलब यह हुगा कि नार्मल वाले बॉलिंजर बैंट पर ट्रैप है तो आप इसमें हमेशा कोई भी टाइम फ्रेम हो सर आप इसमें हमेशा वेट करेंगे अच्छा इसमें आपको दो सुब्धाएं और मौजूद हैं दो सुब्धाएं इसमें आपकी 250 की मूविंग और को जब बीद्हां पर आपको कंड्र मिलेगी आराम चाहिए से यहां पर यहां पर्म कंड्र मिली द्लाय में आपको यह कारण परर इंटो को है इसने में दो करता है कि आप कितने देर तक बैठ सकते हैं कभी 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 दिन फर बैठता हूं कभी कभी दोगंटे बैठता हूं कभी तसी मिनटे निकल जाता हूं कि वह आपके टेकन हभां करताय है कभी अब देखिंगए उन्त तरीकें पूरे टरीके से यह पर यहां पर आपका ट्रेट बन रहा है आपका इस टॉप लॉस यहीं पर है पूरा मार्केट रेंज माउंड है थोड़ा सा पीछे आईए देखिए जब भी नैरो रहे तो इस पर ध्यान दीजिए अब आईए इसको एक घंटे की चार्ट पर भी देखते हैं कि एक घंटे की चार्ट पर क्या बोला है एक घंटे देखे एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा जैसे ऐसे आप चार्ट का टाइम फ्रेम बड़ा करते आपका जो इस टॉप लॉस है वो बड़ा होता जाएगा और डबल बोलेंजर बैंड इस्टेडी पर जैसे आप टाइम फ्रेम बढ़ाते आओगे इसकी एक्कुरेसी बढ़ती जाएगी ट्रेड आपको कम मिलते कम मिलेंगे ट्रेड मिलना आपको कम हो जाएगा जैसे यहा गड़ेंगे पर अगर यह कैंडल क्रॉसिंग दे रही थो अगली कैंडल पर आप आराम से ट्रेड कर सकते रहीं ओ अर यह जो आप टीन कैंडिले देख रहे हो यह वाली थीन कैंडिले ये तीन केंडिले ये नार्मल वाले बोलेंजर बैंड पे ब्लास्ट की पोईशन है और आपकी ट्वंटी बैट टू की जो नीच वाली लाइन है उसके बाहर चिपक के चल रही है क्योंकि इसका रेशियो है 0.6 यह बात ध्यान रखिएगा किसी स्टॉक में लगा के देख लिए कहीं भी कोई भी स्टॉक में लगा के देख लिए और यह भी जान लिए कि जब तक केंडल इस ग्रीन और रेड जोन जो दिया हुआ है इसको भी बनाये गया है इसमें जब तक केंडले ग्रीन जोन में तब तक मार्कट बुलीश आज तक कांडले इस रेट को में तब तक मार्केट भी लिई WITH कि ग्रीन जोन में है बुलिश और साइडवेज बीरिश और साइडवेज ध्यान रखेगा पांच सेकेंड दीजिए इस बात को ध्यान रखेगा कि अढूओन है इस बात कर देएड़ और साइड़ा है इस बात कर देखेग fan कि खाज़ इस बात कर दो है अब थोड़ा से इनको स्टॉक्स पर लगा के देख लीजिए कि स्टॉक्स पे किस तरीके से काम करता है और किस ताइप का SL आपको प्रोवाइड करता है कोई भी स्टॉक पकड़ दीजिए ना बगल में वाच लिस्ट से पकड़ देते हैं आप इसका जाके स्कैनर भी बना सक इसकी सेटिंग के हिसाब से अदानी देख लीजिए अब एक घंटे में बाई पर है यहां से एक घंटे में बाई पर है अब यहां पर अगर आप इसकी RSI 14 की अगर सहयता ले लेंगे तो यह आपको बढ़िया ट्रेड देगा है ना डे चार्ट पर आईए कि डे चार्ट पर इसका बिहेविरल क्या है किस तरीके के इस टॉप लॉस निकलेंगे डे चार्ट पर अगर आप क्या कहते हैं अपना investment करना चाहते हैं investment या swing trade करना चाहते हैं डे चार्ट पर तो हमेशा कोशिश कीजे कि इस line के ऊपर ट्रेड लीजी किसी भी उसमें जहें वो 5 रुपे का इस ताख हो जहें 5 यह रुपे का इस ताख हो डे चार्ट पे हमेशा इस की इस लाइन के ऊपर ट्रेड लेना सीखिए इस पर ट्रेड करेंगे कभी भी लॉस नहीं होगा और प्राफिट बुक आइस पर इमोशन या इस पर टिक्निकल इसमें आप चाहें अपनी सायता से पांच की मुविंग एवरेज लगा लिजे दस आराम से मिलेगा और प्लस जो चीजे मैं आपको रोज बताता हूं वो भी इसमें आप फालो करवा सकते हैं जैसे किस मुविंग एवरेज पर कैसे ट्रेल करना है किस तरीके से ट्रेल करना है मैं कोशिश करूँगा इसकी एक पाइन स्क्रिप्ट डवलप करवाने की कि डब कि बहुत ही बढ़िया काम करेगा बहुत सुंदर काम करेगा डबल पुलेंजर बैंड प्लस आपका फ्लूइट ट्रेट्स प्लस आपका बीज पाइस में बहुत बढ़िया काम करता है सरी यह देख लिजे और भी कोई स्टॉक देख लिए वीकली पर देख लिए वीकली पर नज़र डालिए इसमें क्या बोलता है वीकली पर देखे मैंने आपको बोला कि वीकली पे आप 20 की moving average को ध्यान में रखके चबिए वीकली पे आपका बहुत ही जवर्दस्त काम करें बहुत ही जवर्दस्त काम करें कहीं पर भी उठालो आप भारती अटेल उठालो आप ये जोन जो है जब तक ये वाला जोन टूटेगा नहीं ये वाला जोन ये जो पू लिए इसमें आप 20 की moving average follow कर सकते इस टॉप लॉस ट्रेलिंग लिए आराम से follow कर सकते हैं अ बेरिश हो ही नहीं सकता सरी आपने एक बार यहां पर ट्रेड बना लिया इस जोन के ऊपर ट्रेड बना लिया यहां कहीं पर ट्रेड बना लिया इस टॉप लॉस इसके नीचे अरे सब्सक्राइब करते हैं आप इसमें एकम यूज करके आरायी की आराम देट तक यह प्राइस इस नहीं नहीं ब्रूटरी और तक कि यह थे में अपने बने विश्य कि टॉक में ही पधाये तो इसने के याद आया कि बताया और में तको पहले बताया है थे सप्षर होटल इंडस्ट्री में इसलिए ने खिर में और रिलाइंस के शेर में गिरावट ना होना यही बताता है कि निफ्टी को खीच के ऊपर ले आएगा कि निफ्टी कुछ भी कर ले उसको जाना ऊपर ही है रिलाइंस से भी देख लिए यह डेचार्ट कि मैंने आपको दिया था नियर बाइस और सिक्री आसपास दिया था देखिए 39 रुपय चला कुछ लोगों ने 26 पर प्राफिट बुक किया कुछ लोगों सोटा सा सा स्टॉप लास रखे ट्रेल कर लिया कि यही वाला था 26 का लेबर यही वाला था पर नीचे नहीं आए और भी कोई स्टॉक देख लीजे आइसी एसी आइसी आए बैंक या एक्सिस बैंक देख लीजे देखिए डाउन चला जब तक यह डाउन चला तो तक नहीं आएगा तो आगले दिन बहुत बड़ा गया तो अगर आप राफिट बुक करना चाहें तो कि उसके बाद फिर यह साइडवेज होगा साइडवेज होके फिर अभी उपर जाएगा अभी उपर जाने के लिए धिर धिर तयार हो रहा है एच्छी अटेक देख लीजिए इनफी देख लीजिए सब में यही था यहाला गयप अप सब में लगा हुए तो इस तरीके से च इस चलाने का तरीका काम करता है सुद कार अपने मन से थोड़े ना चले की सर चार चलाने के आपको ओच 이상 सिखनी पड़ेगी उसको तो इस इस्टरजी को भी आप अपने डेली रूटीन की ट्रेडिंग में शामिल कर सकते हैं और बहुत तरीके से यह काम करती है भावत अच्छे तरीके से काम करती है कि कि किसी का question query हो तो बता दे कि मेरे ख्यासे आज market गी रहा है तो question तो हो गाई open queue अनमोल जी बताईए क्या आपका query है अनमोल जी पितेश सर आपका क्या है सर एक बात आपसे पुछनी थी according to your experiences यह जैसे आज small cap को mid cap को बुरी तरह से तोड़ा हैं लोगों ने और निफ्टी को अपनी यह स्टेविल रखा हैं लोगों ने इससे पहले कब हुआ है इस पूछार पॉइंट की निफ्टी में और तीन है पॉइंट की बैंक निफ्टी में गिरावट ही तभी इन लोगों ने स्मॉल काइब को तोड़ा था ने आप मेरी बात नी समझे जब जैसे कल हुआ था कल अगा जब गिर रही थी मार्केट कल साथ में मार्केट अगर गिड़ती थोड़ी बहुत तो नीचे आई थी ऐसा नहीं कि बेदम चड़ी रही आज जो एकदम से लोने जटका दिया जोर का दिस्ट्रिबूशन लगा मुझे मार्केट के अंदर है मैं यही पूछना चाह रहा हूँ कि ऊपर निफ्टी और बैंक बैंक निफ्टी चड़ी हुई निफ्टी भी स्टेबल और इसको मिड़काइब इंडिसेज 600 नीचे यह इससे पहले कब आपने देखा मैं यह पू कोई उठालीजे 100 उठालीजे 50 उठालीजे कोई उठालीजे कोई देखें सर होता क्या है यह देखिए आप जब इसमें डे का चार्ट देखो को तो आपको इसे कुछ खास नजर नहीं आएगा एक तो यह आपने देख लिया मिड़काइब निफ्टी 100 यह प्रॉपर ही चल दूसरा लगा लिजे मिड़कर निफ्टी आप लगा लिजे 50 लगा लिजे लगा लिजे लिए लेकि यह वी वैसे ही चल ला है कुछ खास नहीं है यह वाला यह वाला कंडिल आप लोग देखी रहा हूं जब आया था 400 यह अगला देख लीजे निफ्टी मिड़कर 400 इसको भी यह 150 को भी पकड़ सकते हैं इसमें भी सेम चीज है बस इन्होंने थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग दिखाई है यहीं दिखाई है क्योंकि अभी उससे पहले कि निफ्टी और बैंक निफ्टी उपर और यह एकदम ठक्कर अभी मेरे पास किसी ने एक स्नैपशॉट भेजा था वाटसेप एक सजन ने भेजा था उसना कुछ तो आता है रहा था उसमें यह था अभी देखिया आई-ए-ए-फसी और बागी सब में बड़ी तेजी चल लई है और थोड़ा सा उपर से प्रॉफिट बुकिंग हुआ है आई-ए-ए- मार्केट में कैसे पैनिक ले आया आता है वो समझिए पैनिक था बहुत जोड़ा था थोड़ा बहुत है ना तो यह था कि सरकार जो है रेल्वे के सारी सरकारी जितने भी शेयर है आई-ए-ए-फसी है और भी दुचार जो है जो भी है उसमें सरकार कुछ शेयर्स बेचे हैं कुछ शेयर्स बेचे हैं का मतलब तो यह हो गया ना कि सरकार उसमें और भी लिक्विडिटी लाने की कोशिश करेगी आने वाले ये किसी को नहीं मालूँ बस सरकार में सेर बेज दिये उस पे लोगों का शौट बनना शुरू हो गया उस पे लोगों का वीडियो बनना शुरू हो गया क्या होगी इसमें भेंकर गिरावाट क्या हो जाएगा रीटेलर बरबाद आई-ए-ए-फसी में ऐसे ऐसे क्लिक बेट वीडियो जाने शुरू हो गए आप चाहिए ऐसे होता है ऐसे होता है ऐसे होता है क्या आई-ए-ए-ए-फसी में रीटेलर हो जाएगा बरबाद ये वीडियो की ट्रेक लाए तो उसको जाकर सालो क्लिक करतें मैं वहीं नहीं बना पाता मेरे पास वहीं वाली चीज ने अब आए इसमें वीकली जाके देख लिए वीकली क्या बोला है वीकली पर कहीं ना कहीं इसका थोड़ा सा एवरेज परसेंटाइल हिला हुआ है और ये थोड़ा सा अपने आपको एवरेज करने की कोशिश कर रहा है अब सोचिए आप देखिए आई-ए-ए-ए-ए-फC ए-ए- महीने एक जगह पर था मैं आई-ए-ए-ए-ए-ए-फC में मेरी जो एवरेज है वो अठावन रुपई किये 58 आरेस अब ये बुलिंजर बैंड को हटाते है और दूसरी चीज़े इस पर अपना सेटप लेया के लगा देते हैं फिर अभी आपको मैं क्लियर कर देता हुआ है वह तुम मैं भी समझ रहा है सर प्रॉफिट डुकिंग की जई है पर यह तरीका बड़ा जीव लगा मुझे और कोई बात नहीं थी क्या हर फरवरी में ऐसा होता है मैं यह पूछना चाहरा था नहीं सर ऐसा थोड़े की फरवरी में ऐसा होता है ऐसा कुछ नहीं है अब यह मार्केट के एवरेज की विए इसाफ से देखता हूँ वो थी कि जैनरी फॉर बुल्स फरवरी फॉर बेर और मार्च पॉर लॉंग टम इन्वेस्टर्स देखो सर मेरी बात सुनी है है ना आपको एकदम क्लियर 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 एकदम स्टेटमेंट में बता रहा है यह जहा की माल लीजे जनवरी बीर का हो गया और अपरेमडुक का हो गया और मं ऐलेफ्लि और झाल में हमेसा पृअधा म爵रेज को देखता हूं एवरेज की बेसिस पे जो मार्केट मुझे आदेश देता है वो मैं कर देता हूँ अभी मैंने आप लोग में लगातार अपडेट करता जा रहा हूं कि आज के मार्केट में मैं आपको एक स्नेप्शॉट भेज़ता हूं टेलीग्राम पर ध्यान दीजेगा मैं एक स्नेप्शॉट भेज़ता हूं यह आप लोगों के साथ साजा किया हुआ है पहले भी ना फिर से भेज दे रहा हूं इस गिरी हुए मार्केट में यह पगला गया और आज के दिन इसने चार परसेंट की मुवमेंट दी देख लीजे मैंने टेलीग्राम पे दिया अठाइस एर कॉंटिटी है तीन रुपया बाइस पैसे पर लिया हुआ है आपके साथ यह बात हमेशा शेयर की गई है आज की दिन इसमें टोटल प्रॉफिट जो चलना है आप लोगों ने देख लिया हुआ है तो मुझे क्या लगता है कि आपको मार्केट को हमेशा एवरेज की हिसाब से देखना चाहिए के पास आपकी ट्रेड होनी मतलब मुविंग अवरेज नहीं मतलब मार्केट का अवरेज जो चलना है अब यह वाला जो समय है यह वाला आपका हिट हुआ उसमें मेरी गलती थी गलती क्या थी एक तुम्हें बाहर था जब सिस्टम पे नहीं रहता हूं तो अक्सर ऐसा हो जाता है मार्क का अभी देखें कोसी की बार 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 नीकिना बार वार बार ऊपर दूसरा अब यह है रिलाइंस नीचे आने का काम नहीं कर रहा रिलाइंस का एक पैसा से लेके एक यार उपय तक का शेयर है, कहा से नीचे आ जाएगी डूसरी बात, तीसरी बात ही कि जो मैं देख रहा हूं, जो रितेज जी देख रहे हैं, जो मुहमत साहथ देख रहे हैं, जो अनमोल जी देख रहे हैं, जो गौतम जी देख रहे हैं, मार्केट वो नहीं करेगा, ये भी वाद ध्यान रखिए, मार्केट वो नहीं करेगा, क्यों नहीं करेगा, जैसे आपने, अभी मैंने कल परसों मे मैंने आपको एकांपल दिया था कि मार्केट सब कुछ पहचान सकता है लेकिन एवरेज को नहीं छोड़ेगा मार्केट मार्केट को लगता है आप मोर्निंग स्तार सभी लोग ट्रेड लेना सीख गरते हैं उस पर यह दौक ही देगा तो मार्केट अपनी डायनेमिक्स हमेशा बदलता ए उस डायनेमिक्स के साथ आपको अपना व्रेंध बदलना हों lot उस डायनेमिक्स को आपको accept करके चलना पड़ेगा अगर आप accept करके नहीं चलोगे तो आप आप फच्छ जाओगे अक्सर सर लोग उसको बोलते हैं कि नहीं उपर में मिले उपर में इन्वार्टेट हैमर बने नीचे में नहीं होता सर डोजी बनाके थोड़ा उपर लेके फिर फटाक से नीचे गिरा देगा तो इस अब चीजों को समझे नोडाउट जो आप बोलाई कि प्रॉफिट बुकिं मुझे पता है लिया कहां है मुझे पता है लिया कहां है मैं नहीं काटूंगा मैं एक महीने इस पोर्टफोलियो को छोड़ दूगा 40% अप होगा मुझे पता है जुमा जुमा तो भी साथ दिन भी नहीं हुए रितेश जी नहीं मैंने सीड़ा जाकान किया सर देखिए दो दिन मुझे 5% प्रॉफिट आया था जो बनाया था इस पीड से गया प्रॉफिट कि मैंने ट्रेलिंग स्टॉप्लस लेके चल ला था कि कॉस्ट तू कॉस्ट लिए तो सर अमारा आपका ब्रेन है कि आपको किस तरीके से मार्केट को टैकल करना है टो लस्तों अल्ग तरम यहाले थे दो Bevölker लॉंग टरिंटिंट नाम अंब örन्टव त democracy तरमेन भान थिन चाराने कर दिया मने दो यह have having one more opportunity to have a profit in next 30 days, 60 days. तो ये चीजे लोगों को समझनी पड़ेगा, बिना समझे, काम नहीं चलने वाला है. अनमोल जी, आपका क्या question है? अनमोल जी, आदनन साब आपका क्या question है? गुड़ा फ्राणनून गुरूजी. गुड़ा फ्रार् ओन्मस्काल. साब उने शेयर की क्वैरी थी मेरे पास. शेयर की क्वैरी थी, बताएडाएडे कौन साष्य्यर? सार, UTL Ind po. unit trust of India यह वाला है या नाइ सर यूट्य यह solar इस अच्छा इस जो न जो न जो अच्छा इस लोग वाला या तो इसे बैठे रहे यह जै उनिवर्सल टेकनिकल इंसिचूट इसमें आप इन्वेस्टेड हो मंडे का वेट कर लीजे मंडे का वेट कर लीजे मंडे को अभी सोच रहे हैं तो अभी दो दिन रुकिये अभी आपने डाला नहीं है इसमें पैसा नहीं से डाला नहीं कर देखा तो देखा था कि 20 के उपर आ गया है तो यह तो आप बढ़ियां बोल लाओ मामला तो चंगा है इसमें लेकर थोड़ी सी इसमें गड़वड़ी मेरे को दिख रही है एक मिनट और छोटा करते हैं कहां कब रेंज आ रहा है यह बार इसकी रेंज अनालसिस करते हैं यह मामला है कहां का अपने आर्टाइम लो के आसपास है यहां पर यह लो है आपका दो रुपए चोंटिस पैसे यह भी आपका दो रुपए चपन पैसे है इसमें आपना सर अभी एक हटा और रुपो हाई जो इसमें कितना लगा है और टाइम हाई क्या है इसका अरे बाबरे तीरपन रुपए से सीधा यह अर्स से फर्स पर आया हुआ है जी सार अर्स से फर्स पर आया है इसकी इसको किसीने मेरे से पूछा था मैं इसको लिख ले रहा हूं है ना मैं मैं इसको लिख ले रहा हूं यह मेरी भी नजर में रहेजा यह Minneapolis कम से कम देखे मैं आपको इसमें बता दूं अंदर की बात क्या है इसमें जो इसका इसका टाइम है थोड़ा सा टाइम को भी मैं आपको दिखाऊ देख जो इसमें गान अनालसिस होती है उसको 2,014 और अभी आपका चला 2,024 टोटल यह 10 साल का टाइम है लग बग लग बग जी साल के समय में इसका एवरेज परसेंटाइल माइनस में ही रहा है प्लस में नहीं रहा है पहली बात तो यह जानी है कि इसका एवरेज परसेंटाइल जो है माइनस में है प्लस में कभी नहीं आया है प्लस में एक बार इसका एवरेज परसेंटाइल यहां पर प्लस में आने यह वसे यहां पर जाते हैं तर्ट मरिम्नस कम मायेईखने इनका में तो जआ आँपश्य औरे मुण होता बात पर आपकीन Reyling वहाल्ग कि बात इनना आप इक सबींकिन आप एक पर ले ले लो मन्थली पर ले लो कुी ले City यहां इसको बढ़ना चाहिए कम से कम चलो अरे दो रुपय पर लिए कम से कम पांच रुपया तो हो जनाब अपना दो रुपया निकाल लो बागी को छोड़ दो कि बिटाओ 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 जाओ तो वह वाली बाता निकाहरा हूं तो वह अभी इस situation में आने रहा है इस situation में आने के लिए जिस हिसाब से अभी फिर से यहां 2021 से लेकर यहां तक आया है आपका 15 रुपय से लेकर फिर यह दो रुपय पर आया और यह दो रुपया इसका यह पिछला वाला जोन है यहां से इसको बढ़ने के लिए कम से कम इसको पांच रुपय को उपर आज है हो तक और तक आवरेज बनेगा नहीं तो अखर मैं आपको बोलू हूं कि इसमें क्या करना तो अभी आपके इसमें मंडेट उल्ट दे तक तो रूप foreign श्राष्टिश ङंदार्थे भीशने तो उसमें मैंने श्टह ज् moisture तो एपने ऐना तो फूरेंड़ा आप आवा भी लिया था एने किसी भी लिया था सर्थ अपने अपने आपने असा यह सर्थ रफट भूख किया थ्रवा इन्वेस्मेंट के लिए मैं ने छोड़ दिया है वह मैं छोड़ देता हूं अच्छी बाद है बनिया है अच्छे तरीके से लिए 40-40 % के अउपा निकाल लिए सगे ने चलेगा सर्थ ध्येज सारा ही जलेगा ऐसा थोड़े तो यह अधोड़ हो जै पी तो डवाल होने वाला है जैपी बहुत सारे हैं सर बहुत सारे मैं किस-किस का नाव लो मेरीको खु 12 गास पास लिया है, आपने बताया है तो अब यह देखे, एक थोड़ा सा देख लीजे, Yes Bank पर भी थोड़ा सा आप लोग देख लोग Yes Bank भी अच्छे चल लोग अब लोग बोला Yes Bank ऐसा नहीं, वैसा Yes Bank गिर जाएगा SBI ने इसमें से कुछ हटा लिया, कुछ डाल दिया, कुर्सी खीच लिए, कुर्सी रख लिए, चल ले दीजे ना, चल ले दीजे एक बात आप बताओ, Yes Bank कि आप सभी लोग एक बात बताएगा कि मैं कभी आपको कोई न्यूस के बारे में जानकारी देता हूँ कभी नहीं देता, कभी नहीं देता, मैं न्यूस देखता ही नहीं, मेरे को जो न्यूस मिलता है वह आप ही लोगों से मिलता है, अब WhatsApp का नंबर सबके पास है, कोई ना कोई कुछ ना कुछ ना कुछ भेजी देता है, तो मैं भी देख लेता हूँ, क्यारे अच्छा, इसमें हो रहा है, IRFC में हो गया, RVNL में हो गया, ठीक है, हो रहा है, होने दोसका काम है, होना करना, मैं अभी भी कोशिश कर रहा हूँ, कि मैं आप लोगों को कुछ ऐसी चीज़ें बताऊं, कि आपके ब्रेन में यह चीज़ थोड़ी सी इंटर करने की कोशिश करें, कि जैसे अभ कमिल नाडू टेली कम्मिनिकेशन का चार्ट देख लिए, आपने इसके अनाल्सिस देखी होगी, आज भी देखिए भगा है, डेली चार्ट लगा लिए, आज भी भगा हुआ है, तो मेरे को तो फानेंशल से, न्यूस से तो मेरे को मतलब ही नहीं रहता, तुम मेरे सेटप पे हो, मैं तुमको खरीद लूँगा, तुम मेरे सेटप पे नहीं हो, मैं तुमको नहीं खरीदूँगा, तुम मेरे सेटप से बाहर गया, मैं तुमको बेच दूँगा, मैं तो इतना ही का, मेरे पास तो सब तीनी उपा है न, सेटप पे हो, नहीं सेटप पे ह मत करी तो setup के बाहर गए बेच दो मैं तो आपको कुछ extra बताया नहीं रहा हूं कि आप news देखो या कोई जाके TV चैनल देखो यह तो मैं आपको कभी नहीं बोलता कभी भी नहीं बोलता हूं मैं तो हमेशा बोलता हूं कि हाथ जोड़के इन सब चीजों से दूर रही है त्याग दीजिए गंगा जल्ले के न्यूज चैनल यह वह अपनी चीज़ डेवलप कीजिए अपनी चीज़ डेवलप करेंगे तो ज्यादा मतलब फायदे में रहेंगी क्योंकि मार्केट का काम ही अज़र कि कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे कायदे का मतलब क्या कि एक डिसिपली को कुछ और किसी का कोई कुछ सब्सक्राइब और मैं थोड़ा से इधर उधर तो मैं फोन उठाणी पाया तो अब यह सेशन कहत्म हो जाएक तो कि कुछ लों का फोन निपाया था पोन यह नहीं तो भी आ था बहुत कुछ आ बहुत कुछ आए तो शंपरकर और किसी कोई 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 क्या एनिटिंग एवरीफिंग रिलेटेटेट ट्रेड रिलेटेटेट टु कोई फजा हुआ पोजिशन अब्रजी वह साइनेंट वाला गया ना उपर सो रुपए से साइनेंट डेलम कुछ करके कौन साइस्टॉक था स्यनेको पहाए मता दू आप मैं इस पेल करता हुआ मुझे भी Cafria sy tuck d यह एन डिल्म DLM. यह वाला है न? Yes. नहीवाला नहीं लिए. यह नहीं वह नहीं. यह यह वाला है मैंच भागा? यह बगा? पूच उठाएं 120b auditor यह है? मार्केट गर रहा है फिर भी रहा है जाएंगासर, जाएंगा। जब बोला है तो चलेगा. अगर मलिकारदुन जी आये हैं तो अपना वो वेबैग बताएं वेबैग की वेबैग है वेबैग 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 यह देखिए देखे अभी कुछ दी पहले डिस्केशन हुई थी कि 750 के आसपास जाके पीछे की तरफ आएगा देखिए आ गया यह पीछे की तरफ और इस स्टॉक पे यहां से बात चीज़ चल लए यहां 250 के आसपास से बात चल लिए यहां 250 के आसपास से बात चल लिए इस स्टॉक लिए 250 से आपके सामने की बात है 737 चला गया मनिकारजिन जी आये हैं क्या आये हैं इसे बाद देख लेते हैं पता चल जागा इसे नहीं आया हूंगे इदर उजर हूंगे यहां इसे बी एल एकसा आये कॉन सा आ बी एल एकसा है बयाक्सी तो दिया हूंग है ना ना कल शिर्प पूछा था ले लिया था इसमें तो एक ही दिन में चुवा से आती बन गया कितने पर लिया था आपने लिए तो आपने क्या सोच के इसको ले लिया कि मतलब क्या है क्या मामला इसकी देखो आप जो बूलते हैं कि कंपनी देखो ने कुछ ने देखो अपने निशाने पर आगया है अधाल या ठोंग दिया नहीं बहुत अची और भी कोई है क्या को साभी साभ आपका नहीं सर फिलाल तो कुछ निया फिलाल तो आपका सट्राटे संदे तो अधम हरा हरा हो गया अभी तो ठीक है अच्छी बात है और किसी का कुछ है प्रकाश कदम जी विट्टो देखना एक VITO यह अज थी अज अज भीन लिया से और किल भीन चाहिक성 हरे सबस्टो कि भीन लिए कि प्रेजी ब्रेस का वड़नाक्त मतलब मैं आपको कमपणी के बारे में थोड़ा सा बता देता हूं थोड़ा सा कई के कंपनी के बारे में जानना चाहिए वेटो जो स्विच गिएर्स है ना ये अपना माल उठाती है यहां से उठाती भी है और सप्लाई भी करती है जो यह आपका कौन सा है अरे बहुत बड़ी कंपनी है सुमी मदर्शा our solution दंअ कि चार फैक्ट्रिया यहां पर हैION ग्रेटर नवड़ा दिल्ली में अंनों को पता होगा धर ग्रेटर नवड़ा साइड स्विच गेर्स मतलब क्या कि आपकी बाइक में आपके कार में जो छोटी-छोटी चीजे लगती है उनको ये बनाती है उनकी ये मैन्फैक्ट्रिंग में है तो ये मिंडा आपका ये मदर्सन सुमी एल एंटी इन सब कंपनियों में इसकी सप्लाई जाती है और इन सब कंपनियों से भी सामान लेती है अब मुझे क्यों मालूम है ये क्योंकि इसलिए मुझे मालूम है और जितने भी आटो वाली कंपनिय आटो या आटो मोबाई से संबंधित कोई भी काम कर रही है उनका भविष्य उज्वल है उनका भविष्य उज्वल है खासकर दिल्ली और बैंगलॉर जैसे सिटीज में जैसे दिल्ली में आपकी गाडियों की जो इक्सपारी हो 15 साल की है बंगलॉर में भी शायद ऐसे तो यहां पर यह सब चीजें है और इस अब आप करो कि मैं इसका इस कंपनी से क्या लेना देना है वीटो क्या करता है भी जैसे 15 साल की स्पायर है या कोई गयर है उसमें लगने वाला कोई पार्ट है आप समझे अब जो मैं इसके एकस्पायरी तय कर रहे हैं कि लेकिन कोई जुरूरी नहीं थोड़े कि इसके सारे पार्ट खराब काम कर देए खुल बंद रहा है इसमें का दोनों कान में जो लीड लगती है वो काम कर रही है तो वीटो उटो वाली जैसी कंपनिया चोटी कंपनिया को क्या करती है उस कुछ को सही करना हुआ कुछ को यह करना हूँ आप समझझे इस बात को यह चीज आपको बिजनस में समझनी की वाट कंपनी स्व का चे आपको काम करती हैं अ इस ताइप के कंपनी में अगर आप शेयर में पैसा लगाते हैं तो यह लबे समय के लिए अगर आप लगा रहा हूं तो आपको बहुत बढ़ियां चलता है बहुत बढ़ियां चलता है देखिए मदरसन सुमी का शेयर खोलिये यह मैं आपको दिखाता हूँ मदरसन सुमी देखिए यह बहुत सोलो चलता है ज़र बहुत ही सलो चलता है मदरसन सुमी एक गुनट मदरसन एम ओ एक और है इसका एक और समवर्धना यह भी देखिए अब मैं आपको अपनी बात बताओं मन्त पर यह तब मज आएगा मन्त ने तीन मन्त पर आएगा कर देखिए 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 मेरी जो सुमी मदर्शन में जो मेरी होल्डिंग है वह नियर बाउट आपकी यहां पर लिया हुआ है यहां कहीं आस पास लिया हुआ है यह गिरा भी है फिर यह उठाए पिर यह उठाए यहां से यहां गया फिर यहां से यहां आया फिर यहां से यह उपर गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस तीन नहीं तीस तीस महिना नहीं ततीस महिना मतलब दो साल प्लस यह प्लस प्लस यह गिरा है और इस गिरावट में भी मैं इसके साथ बैठाऊ इस गिरावट में भी मैं इसके साथ बैठाऊ हुँ तोसी आप 21 लेवल का पेशन्स ने और ये समर्दना में क्यों गिरावट हुई थी उसका भी कारण आप जान लिए इनकी फैक्टरी में हुई थी हड़ताल और उस ताइम कुछ कम्प्लाइंसेज बद्ले थे आपके पेमेंट आफ बेजेज और मिनुमम बेजेज एक्ट के कुछ कम्प्लाइंसेज बद्ले थे उसके वैसे कम्पनी में बड़ा बवाल मचा था बहुत जादा बवाल मचा था उस बवाल का इंपक्ट यह था कि इनका प्रोडक्शन हाफ हो गया था इनका प्रोडक्शन जो था वो हाफ हो गया था इसलिए इस कम्पनी में लगातार दो साथ गड़बर नहीं लेकिन ये इतना बड़ा गरुप था क्योंकि इस ग्रुप में government का भी stake है, इतना बड़ा गरुप था तो इसके मतलब गिरने के आसार नहीं थे, कितना गिर जाता सर, zero नहीं होता, कितना गिर जाता, तो यह सब कहानियां भी आपको जाननी पड़े, कहानिया मतलब क्या कि एक कंपनी जो एक ठीक ठाक अच्छा एक बात यह भी समझें मैं आपको जिसने भी इस तॉक को बताता हूं जिसने भी स्टॉक का डिसकेशन करता हूं पचास रुपए सो रुपए के अंदर ही होते हैं कर आपने लोगों को देखा है कि लोग बूलते हैं घ्रेंगी ब्रेंगर के किसी चीज को सुच dove अगर मज़ा नहीं नहीं आएगा और जिस कंपनी का अ fund a mental सही हो उसमें लगाओ कि यही कहते हैं आप सभी लोग जानते हो कि इस कम्पनी का फंडामेंटल सही हो उसमें पैसा लगाऊ ऐसा क्यों कहता है सर बताईए बुलेगे किसी के पास है इस बात के जबाब बुलिए है कि फंडामेंटल जिस बी का सही हो जिसकी डिदस अच्छी हो उसमें पैसा लगाँ है यह डिसके esa और यह डिसकेशन आपके आपकी इस इन्वेस्टमेंट और स्विंग की जर्नी को ना अलग दिशा दे सकती है सही मैं आपको बता रहा हूं कि आप उठाके देख लो आप टाइटन उठाके देखो रिलाइंस उठाके देखो भारती अटेल उठाके देखो अदानीज को उठाके देखो इस ताइप के 10-15 कंपनियां उठा लो आइसी बैंक कुछ भी उठाके देखो आप यह सब कंपनियां ऐसी है कि आज के दिन बिना चार्ट देखें आज के दिन यहीं बैटे बैठे माल लीजे मार्केट खुला है बिना चार्ट देके आप इसमें 25 रुपए डाल दो एक लाग रुपए डाल दो 25 यार जह 25 क्रोड़ रुपए डाल бол testify कितना अब भी कि को यह कंपणियां ऐसी हैंकि हर तीम से 5 साल में डबल हो जाती हैं यह यह कंपणियां वह कि हर तीम से पांक साल में डबल हो जाती हैं कि कि इसलिए लोग बोलता है कंपनी का का 2 वी है और कुछ नहीं होता है क्योंकि अगर आप रिलायंस में अब जाके देखोगे तो रिलायंस में अब आपको investment का मौफा नहीं है Swing का मौफा है अगर आप ρिलाइंस में investment के point of view से जाओगे तो अगले 3-5 साल के लिए बैठना पड़ेगा आप रिलायंस का मंतली चार्ट खूल लो बारा बारा महीने पर लाइन लगा दो और आप एक वर्टिकल लाइन लगा दो बाहर बारा महीने पर एक साल में रिलाइंस ने कितना मूग दिया आईए मैं आपको करके एक छोटा सा एक्जांपल करके दिखा देता हो चला याएगा रिलाइंस देख लिए र-e-l-i-a-l-c लगे रहने दिए तीन महीने का चार्ट है कि 2020 में क्या था रिलाइंस में बस मैं आपको एक वही बड़ी वाली गिरावड दिखाना चाहूंगा 2020 में यह आपका कुरोना था है ना तो इसको एक महीने पर ले आते हैं 2020 में थोड़ा सा समझी करते कि मैं आपको वह वीव देना चाहता हूं जिससे आप एक नेक्स्ट लेवल पर जाके काम करो 2010-11-15-2020 यह कुरोना था इस वाली जगा को हम लोग थोड़ा सा मार्क करके चलेंगे यह कुरोना था इसको कर देते हैं सब ऐसा कि इसको कर देते हैं बॉक्स में हाना बॉक्स में कर देते हैं और इस बॉक्स का विट्थ देते हैं रेंज देते हैं इस बॉक्स की कहां से कहां तक गिरा विया यह गिरा आपका जिए 600 पॉइंट को छोड़के कहीं पर भी रिलायंस में गिरावट यह मैं करोना का दिखा दो हजार बीस में जो रिलायंस गिरा था अगर मैं इस प्राइस को पकड़ के चलू मानने वर देखी या इसी उपर वाले प्राइस को पकड़ देते हैं सरी जब रिलाइस उपर आया 1454 रुपए पर आया इस ताम 2971 रुपए पर चल आया डबल हो चुका है 2020-2424 हो गया की नहीं डबल बोलिए हो गया की नहीं यही कला है सर यही कला है बस एक जो आरस्ट इस्टाब होता है मार्केट में Reliance हो गया अदानी ऑगया अम्बानी ऊगया एधानी खोल लो अदानी में भी हो सकता कुछ माइन लगी हो जब मैंने दिया कि 12 December को बोल दिया था कि आदानी गिर जाएगा देख लो भई यह आपना कीतना गिरेगा वो मुझे नहीं पता और फरवरी के फरस्ट वीक में हिंडन बर्गवाल आया था जो मैं बार बार बोलता हूं अब फिर वही छहासु आदानी को मैंने पाई दिया था उसके बाद बो झोड़ों अभी नीचे नहीं आने चोट अभी नीचे नहीं आने लिगा का नि शेम एदानी पोर्टं था और सभालभानी एंटी फिमया ति का निध मेरी बक्सा बनाओं अ बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट है देखिए यह आपका यहां से निकला है यहां पर भी कोरोना पकड़ दीजिए में को अधानी में करोना देख लीजिए कहां पर कर लाधानी यहां का यह अदानी के यहos यार बाइस फिर इना कि बहुत पीछे से बैठाओं बहुत पीछे सो तो आपको समझना पड़ेगा सर कि वास्तों में पावर आफ इंवेस्टिंग है क्या यह सब यह सब देखें मैं आपको बता रहा हूं मानने वार यह सब चीजे ना आपको दस मिनट के वीडियो में नहीं बताई जा सकते आज जो इस टॉक में आप लोग को बताने की कोशिश करना हूं आने वाले समय के अदानी अम्बानी एयर टेर रिलायंस आर्थी यह सब आज जो मैं आपको बताने अगर खुदा ना खासता हम लोग अगर अगली 15 साल तक करेक्टेड रहेंगे भगवान करें कि हम लोग करेक्टेड रहें तो आप देखिएगा यह सब चीजे आ यह सब डिसकेशन का मुझता है इसको आपको समझना पड़ेगा साथ मेलेकर चलना पड़ेगा और उस ताइब का ब्रेन रखना पड़ेगा उस फ़र्ड प्रॉसेस को समझने के लिए और तब दीरे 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 जाकि कि आप आगे चाहिए आप चलेंगे आपके 10 लाक रुपाई करोड में कब करणवार्ट होंगे आपको समझ में नहीं आए आपके 10 लोग समस्ता ही नहीं है सर लोग समस्ता ही नहीं है दिक्कत तो यह है अब मैं वह नहीं करना वास्तों में आप से सही बताऊं विद गार्ड ग्रेस मैं यह नहीं करना चाहता है कि मैं आपको दस मिनट की रोज की एक इस टुड़ी यह वह मैं नहीं करना चाहता हूं कि मुझे पता है कि मेरा कंटेंट किन लोगों के पास पहुंचता है जो इस बात को समझे और विएक दो इस टॉक देख लीजे जो अच्छे अच्छे स्टॉक है सर एल एंटी देख लीजिए स्वारी एल एंटी देखिए सर लार्सन एंट अर्गो एक महीने का चाट लगाई यह देखिए सर यहां पर एक लाइन कीचे जड़ा यहां पर एक बाक्स बनाते थोड़ा से बड़ा करते हैं इसको जैसे आपको समझ जाया है कितने दिन का है सर यह जहां से गिन लेते हैं कितने दिन का कितनी कंडिले हैं वह भी तो गिनना पड़ेगा कि साल गिन लेते हैं कि 21 से 24 यह क्या है चलिए फर्वरी 21 से फर्वरी 24 मालें तो फर्वरी 21 मार्च 21 फर्वरी 22 फर्वरी 23 फर्वरी 24 चार साल साड़े तीन चार साल देखिए तेरह सो रुपए से आपका 3700 रुपए आज का जो भाव चला उसकी लेते 181 पॉइंट नियर बाट 200 परसेंट की ग्रोथ है सर इसमें 200 परसेंट सर चार साल में अगर आपने इसमें एक लाख भी रुपए डाले होते फिर क्या होता आप खुद समधार हो मुझे कैल्कुलेट करने की जुरूत नहीं लेकिन यह पता कैसे चलेगा बात अब आप भी मेरे को कोश्चन करोगे कि यह बता तो दे रहो आप पता कैस चलेगा से मैं रोज बता रहा हूं हुआ है मैं रोज बता रहा हुआ है अब मुझा सीमेंट देख ली एक मतलब 50 रुपए की कमपणी कहां से कहां पहुंच गई पचास रुपए की कमपणी सर कहां से कहां पहुंच गई आप डिक्साउन को देख लो सर डिक्सान आप थोड़े सी बढ़ोत्तरी हो गई भावी सर रुपए की कमपणी कहां से कहां पहुंच गई दिक्साउन मैं अब दो अफते पहले यही बोला थे गिरावट आने बागी देखिए वाली गिरावट थी बागी का आप चाड देख लो ए चाड देख लो यह जितने भी स्थाथ ना इन सब में हूं यह जितने भी स् कहाँ से कहाँ पहुंच गी सर ग्जायजागू के एक कमपनी कि मांतर चार साल के अंदर चार साल के अंदर कि चलिए मान लेते हैं कि आपने इसमें 500 रुपए में पांस रुपए में माली आपने एक लाख रुपय लगाया था पांस रुपय के इस पर माली ज़िए आपने इसमें खरी देते एक हजार खरी देते या शुर खरीदे छह ढ़िवा ज़िए चलना हो गया है चली एक बार मोटा मोटा एक अनुमान लगा लिजिए थोड़ा सब्सक्राइब को पॉजिटिव सिगनल दीजिए ना कि छे हजार कि छे हजार टू सेवन सेवन माइनस पांसो बराबर इतना हो गया आपने क्यों सौशेर लेकर रखे थे इन्टू हंड्रेड क्या बात कर रहे हो सर्थ कि आपको हाण कर तो आप दिखा रहा हो लेकिन उस ताइम निदे भी ने भी टाल दोगे लेकर तो आपके आने वाली पीडियां मतलब आपको भर भर क्या शिर्वात हैं, हाँ प्रमो सर, क्या कोशन है? आपको तो मैंने बताया था, कि L&T जो आपने बोला था, वह हमारे पिताजी ने लेके रखा है 180 पे, और मातरा सव शेयर लिये थे, वह स्प्लीट होते होते अभी 1125 हो गया है, और रेट हैं, और रेट हैं, जो है वह around 3600, approximately, तो पेटे 36 लाख रूपे तो वह एक ही शेयर के हो गए, तो जो आप बोल रहे हैं, कि वही long term के हिसाब से अगर रखते हैं, तो multiplication बहुत ज़्यादा होता है, और मैं तो उस चीज का अनुभव करता हूँ, सर, multi-fold होता है, वह, multiplication नहीं होता है, multi-fold हो जाता है, जी जी, जी, और इतनी बार multi-fold हो जाता है, मेरे पास हैं सर, मेरे पास ऐसे near about 42 या 45 यह, जो multi-fold होके रखे, शरी प्र रखने की हिम्मत तुमारे अंदर में होना चाहिए, या हमारे साथ तो गलती से रह गया, अब वाले case में गलती से रह गया, उसको सर, जनली उसका digitalization करवा लीजिए है, वो physical format में है, वो physical format में होगा, आपके, वो आपके पास paper format है, उसको digital format में करवा लो सर, आप, नहीं अभी करवा तो, next, सारी पढ़ाई लिखाई चोड़के उसको paper format में करवाई, इलेक्रोनिक्स format में करवाई, तो ऐसे सर, सीमेंस देख लो सर, सीमेंस, देखो, यह इसलिए यहाँ पर लग के रखे हैं, कि मैं इसमें अपना कामधाम देखता रहता हूँ, कहीं पर कुछ लाल पीला चलता है, तो लाल वाले को मैं देखता रहता हूँ, मैं इसलिए करके रखा हूँ, और कोई बात नहीं, तो थोड़ा साथ चीजों को समझने कोशिश कीजिए, मैं आपको जो भी चीजें बताता हूँ, मैं प्रैक्टिकल बेसिस पर बताता हूँ, ना कि मैं किसी आपको, मैं आपको ना टिप्स देने की कोशिश करता हूँ, ना मैं आपको आपका brain इस तरीके से डेभलब करने या करवाने कि कोशुश करता हूं कि नहीं आप ऐसे करो ऋब ऐसे करो नहीं जो market देख रहा है जो market आपको दिखाना चाहा है उसको देखोम्हराज 10 और कुछ भी नहीं है ये रेक आउट ब्रेक आउट वेज़ेज ये सब सब मिथ्या है सर नो मो उल्ली माया में आईए सब मिथ्या है सब बक्वास है आपको चीजें वो बताई ही नहीं जाती जिसके आप हकदार हो नौर्मल चीजें कि दिन लोग को तो यहीं नहीं पता है कि नॉर्मल चीजें हैं क्या शेयर मार्केट में अगर यहां पर आपको सर्वाइब करना है तो वाट रॉड्र मार्मल थिंग्स बेसिक वेसिक वेस्कॉसिटी क्या है मार्केट की नहीं बताई आती है कोई एक देखे सबसे बड़ी बात आज के जमाने में चीजें है इतनी प्रकार की हो चुकी है कि उसमें से असली यह तो ढूड़ना बड़ा मुश्किल है दूसरी बात मेरे फाल्लॉवर बड़े कम है मेरे फाल्लॉवर क्यों कम है मैं उसका वी राज में आपको दस मिनट वाली वीडियो नहीं है थोड़ी देर में करोड़ पती बना के भेज दो यहां से वह मेरे पास दूसरी बात तीसरी बात को क्या दिक्कत यह है कि कोई भी आपको यह नहीं बताना चाहता है कि लोगंच रम मैं क्या है। यह Alberacy कि इतना ही होता है उसके देल विख्ञुम rape एक साथ दो साल में कि इंध्र क्या हो सकता है मैं अगर मेरे कहे अनुसार अगर आप 25 परसेंट भी चलते हैं आप इसमें से 25जेमें किरल लो थी नौ फरवरी को अगर आपने 1,00,00 रुपए लगा दिये 9 फरवरी 2024 को अगर आपने 1,00,00 रुपए लगा दिये तो 9 फरवरी 2025 में ये बात 100% तय है अगर आपने चार्ट एनाल्सिस की है तो उसका 1.500% प्लस ही होना है माइनस नहीं होना है पहली बार वो चीजी आपके सामने हैं मुझे बताने की जरूबत नहीं है जो लोग मुझे साल वर से या जो लोग मुझे पिछले 25 दिन से फालो कर रहे हैं उनके सामने ये सब बाते प्रूवेन है वो मैं उसमें नहीं आना चाहता बड़ कहीं पर भी इन्वेस्स करने से पहले अपने से विरेस्टर एडवाईजर की साहता जरूर लें और अपनी अनार्सिस स्वैंग करें ये भी बात है पहली बात दूसरी बात ही है एक बात समझ लिजे दूसरी बात ही अगर माल लिए आपने कहीं लाख रुपई दस लाख रुपई पीस लाख रुपई और रुपई डाले हैं सो रुपई पर 100 रुपए पर इसकी observation करते हैं माल लिजे आपने 100 रुपए डालिए एक साल में या 6 महीने में 100 रुपए पर आपको 118 रुपया मिला कितना % मिला? 13 % या 10 % जो भी माल लिजे 113 % मिला अगर आपको 100 रुपए पर 6 महीने में 115 % नहीं मिला है आप समझो आप लास में हो, यह बात समझ leo आप आप लास में हो साहर zeros, आप प्राफिट में हो ही नहीं, यह बात दिमाग में कील की तरह ठोग लिजी आप, कि निकलने ही ना पाये, आप लास में प्रॉफिट में हो ही नहीं जर छह महिने में 13% अब यहां पर मैं किस से पूछू कोई बताया मोख शार्नामेंट में कितने का प्रॉफिट चला अभी आज के दिन अगर किसी ने लिया हो तो बताया मोख शार्नामेंट में को मेरे दिये हुए किसी भी शेर में कोई एक बता दीजे कोई दो या कोई तीको भी बता दीぜ ऐसंबनें अपना समीनित किया हो या आपने जिसाइबना प्रॉविट बुक किया हो चैंब हो छonne沉 रणिंग मूद आपने कोई बता दे कोई भी बता दे अज कल भी डिसकुस किया था आज भी डिसकुस किया था वो ताइम इंडा डूट टेली कम्मुनिकेशन तो अगी 5% अगी 5% अगी 5% अब रहूगा अन्मोल जी लेने के बाद श्रीफ देड़ दो मैने में 107% चल गया ना सर हाँ हां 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 मैं वह नहीं लिया लेकिन बहुत सारी श्टॉक जो दिया है वह बहुत से यान्मोल साब कोई भी बता रही आच्छे हां आपका दिया हुआ पूरा पोर्फोलियो आप है मेरा एक्लिस 40% आप है मेरा 40% आप है कितने दिन में आप है सर 40% इस बात की मैं आप मैं रिकॉर्डिंग पर लेता हूं ऐसे ऐसे नहीं रिकॉर्डिंग पर लेता हुआ है आपने जो स्टॉक रिकमेंडेशन दिये था वह 4 दिसंबर से मैंने स्टार्टिंग करी है तो 40% में पॉट्फोलियो आप है और मेरा नहीं मेरा दो फ्रेंट्स हो रहे हैं उनको बताता है उनका भी आप है तो चार दिसंबर से लेके आज आज आपका हो गया 24 जनवरी चार जनवरी से आपका हो गया 24 फर्वरी तो इसने डिरिंग इस पीरिए आपका पॉट्फोलियो 40 परसेंट अप है अब क्या आप मेरे किसी प्राइम मेंबर्शिप में सामिल नहीं किसी में सामिल नहीं किसी में सामिल नहीं है अदनान साहब आप जी बताया है अच्छा जी आपका हो गया अनमोल चाहां अनमोल चाहां अनमोल चाहां मनो जी चाहां मनो जी जी आपका भी ऐसे है आप मेरे किसी भी प्राइम मेंटर्शिप प्रोग्राम में सामिल है जी नहीं जी बहुत बहुत धन्यवाद सार बताने कि नहीं कि जो हम लोग पॉब्लिक मीटिंग करते हैं किसी में हम लोग कनेक्ट होते हैं पॉब्लिक मेटिंग इन सब्सक्राइब कितना अप है मेरे ख्यासे जहां तक मुझे याद है आप लुक बहतर वाई क्योंकि अफ्सी सौफ्ट्वेयर नियरबाव 2.5 रुपई के आसपास दिया हुआ था और किसी का गौतम साहब गौतम नुबारिया साहब तो यह चीज है तो मेरे जानते हैं मेरे कहने का मतलब सिंपल सिंपल यह है कि आपको समझना पड़ेगा कि मेरे की मेरी मेरी कंडिशनिंग कहा है यह आपको समझना पड़ेगा बिना समझें आपका काम नहीं होने वाला है सर नहीं होने वाला है नहीं होने वाला है कोई financial काम नहीं करता है क्यों चार्ट काम करता है मैंने भी आपको 10 चार्ट दिखा भी दिए कि चार्ट किस तरीके से काम करता है मैंने भी आपको 10 चार्ट दिखा भी दिए और गुसावी साब ने भी बताया आप तो ये सब छोटी छोटी बाते हैं जिनको ध्यान में रखके चलिए बिना ध्यान दिये कुछ नहीं होने वाला आप यहां से एक मुंफली उठाके नहीं लिया सकते प्राफिट बहुत दूर की बात है समझ यह इस बात को मेरी क्या इच्छा रहती है मेरा यह रहता है ना सर कि लोगों को कुछ ऐसी चीज़े दी जाए जिस पर लोग अपना थोड़ा सा ब्रेन को और फार्मॉलाइज करने की कोशिश करें फार्मॉलाइज में उसे कि जो मार्केट में जो चीज़े नहीं दिख रही है ना बाब समझ एला अलाकिक चीजां को देखते तो उनके देखने के दुब्च द्रिश्टी अलग होती थी जो सामान निम्मानों नहीं देख सकता उनके देखने की दिविद्रिष्टी अलग हो दी दिविद्रिष्टी आपको मार्केट में लेनी होगी तो इन सब चीजयों पर ध्यान दीजिए इन सब के बावजूद अगर किसी मेंटोर्शिक प्रोग्राम में का है इनके पास बड़ा प्रोग्राम सब कुछ है ऐसी बात नहीं लेकिन मैं आपको कभी नहीं कहता है कि मैं यहाँ पर आपको इतनी चीजें इतने स्टाउक्स देखिये मेरे को खुद याद मैंने कितने बता है अनमोल जी पिछले 6 महीने से आ रहे हैं चौहान मनों जी पिछले 2ौ4 महीने से ऌर वह स्टाइब लोग हैं यहां पर जो मेरे किसी थी प्रोग्राम में नहीं है बट वो मेरे साथ रिकुलर है तो उन लोग के पास मेरा पूर और सब्चान रिकार्ड रही है। पब्लिक लिया थे पडिलिक मीटिंग मैं. और उसे ली है आपका पूरा प्रोफित बनाथ है? हाँ गुर जी. 100 प्रसंट. और आपम उख फोन पे बात भी करते हो? और आप उटाते भी फोन बाद भी करते हैं, कुछ इशु नहीं है, और रिप्लाइ भी आता है वाटसप पे, कुछ मैसेज की आता हूं, मेरे पास समय रहता है, या समय निकाल में करता ही करता हूं, रिप्लाइ, तो देखो सर, इसारा सब कुछ आप ही लोगों के लिए है, मै मैं अपना कोने में बैटके ट्रेडिंग करता हूं, और भगवान की दया से मैं ठीक ठाक अपना काम कर लेता हूं, परमकुझे गुरुजी का आशिरवाद है, सरस्वती माता की कृपा है, सारा सब कुछ चला है, आप लोग का भी आशिरवाद है, सब कुछ ठीक ठाक चला ह मैं यह कोशिश करता हूं कि मैं इस लायक रहूं कि आप लोगों पुछ ऐसी चीज़े मैं प्रोवाइट कर दो, इससे आपका काम हो जाए, आपको जिंदगी में आपको पीछे मुण के ना देखना पड़े, और यह सब चीज़ें ऐसी हैं सर, जिसमें अगर आप मेरे साथ दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा नहीं दोगे, पहली बात तो दस मिनट में होने ही वाली नहीं है, अगर आप दस मिनट में करना चाहते हूं, तो वास्तों में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे को छोड़ लो, मैं आपको नहीं छोड़ सकता, आप मेरे क निवेदन है कि अगर मेरी बताईवी चीज़ें आपके पल्ले पड़ती हैं दिमाग में पड़ती हैं तो यूट्यूब पे जाके लिख सकते हैं वह लिखना सब्सक्राइब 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 करने के लिए बड़ा ही स्विफ्ट रहना पड़ेगा बहुत स्विफ्ट रहना पड़ेगा इन सब चीजों का ध्यान दीजिए अपने उपर ध्यान दीजिए चीजों पर ध्यान दीजिए इन सब चीजों के अलावा अगर आपको लगना लगता है कि नहीं मेरे को एक्स्ट्रा एज की जरू होथ है तब मेंटर्शिप प्रोग्रा क्योंकि एक बात मुझे बहुत अच्छे तरीके से पता है कि लोग इसमें बहुत अच्छे तरीके से ब्inchारा है कि मेरे पास स्नैप्शॉट आते न देता हूं कभी नहीं देता हूं लोग इसे बहुत अच्छे तरीके से पर आज भी दो चार स्नैप्शॉट आए हुए मेल करें, आपको दिया हुआ है सब कुछ, बहाँ पर लियाएं चीजों को इस वीडियो को आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इन सब चीजों को थोड़ा सा पकड़ गे चले मेरे साथ, ले टरी मैं आपको किसी की जरुवत नहीं पड़ने दूश। यह आप से मैं प्रॉमिस करता हूं, कि अगर आप इस प्लेटफॉर्म से चिपके रह गए, लिटरिली मैं आपको की जरुवत नहीं पड़ने दूश। और वास्तों में छे मीने बाद मैं आपको अपने आप से भी फ्री कर दूर। थोड़ा सा समय आपको देना आपको समय दने देना मैं तो रोज ही आता हूं सर आज में लाइब में नहीं आया तो इधर आगया तो तक लिए नमश्कार आप लोग सुखी रहें आपकी फैमली सुखी रहें बहगान करें सब्सक्राइब माता पिता बच्चे सारे स्वस्थ र बाइब कि यूर सुरु कि एूण नमस्कार देन नवा नमाता है यू नमस्कार इू नमस्कार इता ही हूं